Hello everyone, welcome back to the Divine Tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो आज की जो रीडिंग होने वाली है, इस रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पर्सन के दिल और दिमाग में क्या चल रहा है, ठीक है। उनके दिल और दिमाग की फीलिंग्स क्या है, क्या भावनाएं हैं, क्या चीजें हैं, ठीक है, हम देखने वाले हैं। सो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, कनेक्ट हो जाइए Divine tarot से, और चलिए हम देखते हैं कि ये पर्सन क्या सोच रहे हैं, ठीक है, दिल और दिमाग से क्या चीजें सोच रहे हैं ये। डिवाइन गाइड करें और बताएं मुझे इस पर्सन के दिल और दिमाग में क्या चीजें चल रही हैं। ओनली you, surprises, ये कार्ड भी आ गया है, सेक्रीफाइसेस, और बताइए डिवाइन गाइड करें। सो एक कार्ड आया है यहाँ पे। सो हम इसे टैरोट से भी क्लैरिफाई करके देखेंगे, ठीक है। गाइड करें divine. Imagination, mesmerise, okay. All over इनकी एनर्जी क्या है डिवाइन, ऑल ओवर एनर्जी बताएं। दो कार्ड्स आ गए, मैं एक लेने वाली थी, ओके। हैप्पीनेस है बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी, ओके। सो चलिए अब हम टैरोट से भी देख लेते हैं। क्लोजअप की एनर्जी को क्लैरिफाई करें डिवाइन, क्लोजअप की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। दी टावर, ओनली यू की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। Five of cups, okay. Surprises की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। दी हैंगमैन, सेक्रीफाइस की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। सेवन ऑफ वैंड्स, तो इसको मैं यहाँ पे रख दे रही हूँ, ठीक है। इमेजिनेशन की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। डेथ, मेस्मराइज की एनर्जी को क्लैरिफाई कर रहा है पेज ऑफ पेंटिकल्स। जर्नी की एनर्जी को क्लैरिफाई करें divine. Page of swords, okay. यहाँ पे है the sun. Bottom of the deck की एनर्जी है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स तो मैंने डेक थोड़े साइड में रख दिया, ओके। यदि क्लैरिफाई चाहिए सो यस मैं क्लैरिफाई करूंगी। सबसे पहले बात करूं इनकी एनर्जी में जो राशियां मिल रही है वो राशि है लिब्रा यानी कि तुला राशि, स्कॉर्पियो है वृश्चिक राशि, कैप्रिकॉन है मकर राशि, एक्वेरियस कुंभ राशि, पाइसेस मीन राशि, कैंसर कर्क राशि, जैमिनी मिथुन राशि, टॉरस वृषभ, एरीज मेष राशि। ओके, ये सारी राशियां यहाँ पे हाईलाइटेड है। ओके, हालांकि ट्वेल्व साइन की रीडिंग है, बट जो साइन मुझे दिखा है मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नंबर्स के लिए मैं बात करूं तो नंबर ट्वेल्व, नंबर फाइव ऑब्स्टिकल्स में दिख रहा है, नंबर सेवन है, नंबर थर्टीन एंड नंबर टेन, ठीक है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके पार्टनर देखो दिल और दिमाग में ना इनका एक जंग छिड़ा हुआ है, ठीक है। दिल से जब ये आपके बारे में सोचते हैं ना तो काफी मेस्मराइज हो जाते हैं, यानी कि लाइक ये व्यक्ति जो है आपको देख के ना आहें भरने लगते हैं, ठीक है। ये आपको देख के ऐसा सोचते हैं कि भाई कितना अच्छा इंसान है, ठीक है, इतना ज्यादा मेरे लिए सेक्रीफाइसेस करा, मैंने इसे कितना ज्यादा हर्ट करा या फिर कितना ज्यादा मैंने इसे दुख दिया, तकलीफ दी, थर्ड पार्टी सिचुएशन क्रिएट किया, कुछ जो कुछ नहीं होना था इस रिश्ते में मैंने वो सारी चीजें करी, ठीक है। उसके बाद भी ये इंसान जो है मेरे लिए हमेशा सोचता रहा, मेरे लिए अवेलेबल रहा, हमेशा मेरे काम में, हमेशा मेरे काम में मेरी हेल्प की, हमेशा मुझे ग्रो होता हुआ देखना चाहा इस इंसान ने, ठीक है। यानी कि आप स्त्री पुरुष जो भी हो, ये पर्सन जो है आपके बारे में काफी पॉजिटिव सोचते हैं बाय हार्ट, दिल से ये बहुत अच्छा सोचते हैं आपके बारे में, बट इनका दिमाग ना काफी स्टक रहता है, ठीक है। ये पर्सन जो है आपके साथ किसी तरीके का सेलिब्रेशन या फिर ये आपको अपनी लाइफ में लेके आना चाहते हैं, ठीक है, कोई सरप्राइज आपके लिए प्लान करते हुए नजर आ रहे हैं, बट ये सिर्फ ख्याली पुलाव है। देखो एक भ्रमित दुनिया में आपके पार्टनर जी रहे हैं, ठीक है, या आपके लिए टोटली एफर्ट डालते हुए मुझे नजर नहीं आ रहा है। ऐसा लग रहा है ये अपनी तरफ से एफर्ट्स कम, दिमाग ज्यादा चलाते हैं, ठीक है। दिल बहुत ज्यादा इनका कहता है कि आपके पास आ जाए। आपके पार्टनर ने ना हाल ही में किसी टैरो रीडर से या फिर किसी एस्ट्रोलॉजी या पंडित या किसी से तो आपके बारे में जानने की कोशिश करी है, ठीक है, या इनके फैमिली वाले हो सकता है कि इस तरीके से इन्वॉल्व हो, ठीक है, या इनके लाइफ में कोई एक ऐसी स्त्री या पुरुष है, आपके पार्टनर यदि स्त्री है तो उनके लाइफ में कोई पुरुष है, यानी कि कोई मेल पार्टनर है। यदि आपके पार्टनर कोई मेल है यानी कि पुरुष है तो कोई फीमेल है, फीमेल यानी कि कोई स्त्री है, ठीक है, जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है जो इनके फैमिली वाले या इनके इर्द गिर्द के लोग हैं आसपास के, वो कहीं ना कहीं इनके बारे में सर्च जरूर कर रहे हैं, ठीक है, कि आपके पार्टनर कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, किसके साथ घूम रहे हैं, या रिलेशनशिप उनका कैसा था पास्ट में, ठीक है। उन लोगों ने हो सकता है कि आपके पार्टनर के प्रति इंफॉर्मेशन ली और इस रिलेशनशिप को कहीं ना कहीं खराब करने में उनका हाथ रहा है, या तो इनके फैमिली वाले या तो इनके लाइफ में जो मेल या फीमेल है उनका कुछ ना कुछ डेफिनेटली आप दोनों के रिश्ते में हाथ रहा है, ठीक है। आप दोनों का रिश्ता ऐसा लग रहा है किसी से देखा नहीं गया, और ये बात आपके पार्टनर को ना ज्यादा नहीं कहूंगी मैं कि श्योर नहीं है ये इंसान, ठीक है, हो सकता है इनको पता है कि फैमिली वालों की वजह से ये सारी चीजें हो रही है मेरे लाइफ में, या किसी ने ऐसा करवाया है या कुछ तो क्रिएट करा है, ठीक है। आपके पार्टनर का डाउट है, फुल डाउट मैं नहीं कहूंगी बट हल्के फुल्के डाउट में ये पर्सन जा रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। और ये डाउट होने की वजह से ऐसा लग रहा है ना कि ये पर्सन आपके बारे में सोच पा रहे हैं, ठीक है। वापस से जो रिश्ता आप दोनों में खत्म हुआ था, यानी कि नो कॉन्टेक्ट, यदि थर्ड पार्टी की सिचुएशन थी आप लोगों की रिलेशनशिप में, रिश्ते में थी, सो डेफिनेटली उस रिलेशनशिप को नई तरीके से शुरुआत करने के बारे में भी ये सोच रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन ना आपको लाइक लिटरली बहुत पसंद करते हैं। अब भले आप नो कॉन्टेक्ट में हैं, आप ऑन एंड ऑफ सिचुएशन में हैं या किसी भी तरीके की सिचुएशन में, बट ये पर्सन आपको पसंद बहुत करते हैं, ठीक है। बट मैं एक बात बता दूं, यहाँ पे इनके पास ऑप्शंस भी है जिसकी वजह से ये पर्सन क्लोज अप हो चुके हैं, ठीक है, पूरी तरीके से क्लोज हो चुके हैं, इनके पास ऑप्शंस हैं। यदि आप करंट रिलेशनशिप में भी इनके साथ हो ना और आपको उम्मीद है कि ये पर्सन एक दिन लौट आएंगे, तब भी मैं कहूंगी कि इनके पास ऑप्शंस हैं, ठीक है। आप हो सकता है नहीं जानते, बट आप जो थे ना, आप लिटरली आप बहुत यूनिक पर्सन थे, ठीक है। और बाकी जितने लोग हैं ना यहाँ पे सब खाली है। आप देखो आपका पिटारा जो इन्होंने आपको पीछे रखा हुआ है ना, देखो इस बाउल में, देखो यहाँ पे कप्स में, ठीक है, आपको जो इन्होंने पीछे रखा है, देखो ये कप कितना भरा पड़ा हुआ है, कितना कलरफुल है। आई होप कि आप लोगों को दिख रहा हो, काफी कलरफुल है, राइट। और यहाँ पे देखो सारे कप्स जो है वो खाली है, टूटे फूटे से है, कहीं ना कहीं इधर उधर पड़े हुए, तो इनको इन ऑप्शंस में ना खुशी नहीं है, ठीक है। ये जो भी इनके लाइफ में ऑप्शंस है वो सब बहुत रूखा सूखा, यानी कि इनके मनपसंद का व्यक्ति इनको अभी तक नहीं मिल पाया, ठीक है। और आप जो थे कहीं ना कहीं इनके मनपसंद इंसान थे और आपके साथ जो जर्नी इनकी रही है ना वो काफी ब्यूटीफुल रही है, ठीक है। जिसके बारे में सोचते हुए, जिसके बारे में एक्साइटेड होते हुए नजर आ रही है पर्सन ना, आप दोनों के रिलेशनशिप में एक रिस्क लेना आप जरूर चाहते हैं, ठीक है। बिकॉज यहाँ पे द सन का कार्ड आया है। यस, इन्हों, इनको पता है कि आपने जितना सेक्रीफाइस करा है इस रिश्ते में, चाहिए आपके हस्बैंड है, वाइफ है, या हो सकता है कि इनके घर में जो माता पिता है वो आपके हस्बैंड वाइफ को ज्यादा पढ़ाते हैं, ठीक है, कि ये सही नहीं है, वो सही नहीं है। सो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर सोचते जरूर है दिल से कि यदि मेरा रिश्ता खराब हुआ है सो मैं इस रिश्ते में जान डालूं, ठीक है, वापस से मैं जाऊं, क्योंकि उन ऑप्शंस में ये खुश नहीं है। देखो यहाँ पे खुद से कह रही है ओनली यू, ठीक है। देखो यहाँ पे खुद से कह रही है कि ओनली यू, इनको कोई और नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आप चाहिए, ठीक है। बट ये आप भी इनको नहीं ध्यान दे रहे, आप भी इनको नहीं मिल पा रहे हो, जिसकी वजह से ये पर्सन बहुत परेशान है अपनी लाइफ में, कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, ये बहुत अलग तरीके से दिमाग चला रहे हैं, ठीक है। ये फैमिली की तरफ पहले नहीं सोचते थे, इनको ऐसा लगता था कि फैमिली काफी अच्छी है, इनकी मैनिपुलेटिव नहीं है, ठीक है, फैमिली इनकी हमेशा सपोर्ट करती है। बट धीरे धीरे करके ना आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं आईना दिखाया जा रहा है, रियलिटी आपके पार्टनर को यस पता जरूर चल रही है और इनको एहसास हो रहा है कि फैमिली ने डेफिनेटली कुछ तो करा है जिसकी वजह से मेरा हंसता खेलता रिश्ता बर्बाद हुआ है, ठीक है, या मैंने अपने हाथों से उसे बर्बाद किया है किसी दूसरे या तीसरे पर्सन को इन्वॉल्व करके, ठीक है, जिसकी वजह से ये काफी ज्यादा सोच विचार करते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसा भी लग रहा है कि ये पर्सन आने वाले टाइम में हो सकता है कि किसी तरीके का इनिशिएटिव ले, बट करंटली मुझे नहीं दिख रहा। करंटली यदि आपके एक्सपेक्टेशंस है सो ऐसा नहीं लग रहा कि व्यक्ति आपको इस समय फिलहाल ये आपको एंटरटेन करने के मूड में है या इस समय फिलहाल ये आपके पास आने के मूड में नहीं, ऐसा नहीं दिख रहा, ठीक है। और ये आपके बारे में सोचते जरूर है और कहीं ना कहीं आपको सोच के ना खुश बहुत हो जाते हैं, ठीक है। बट ये करे भी तो क्या, बिकॉज इनके लाइफ में हो सकता है कि कोई थर्ड पार्टी या किसी तरीके का कोई पर्सन है जिसके वजह से ये पर्सन मजबूर है, ठीक है, कोई फैसला नहीं कर पा रहे हैं आपके प्रति।
बट ये देखो आपको देखते हैं, ये कहाँ से देखते हैं ये आपको अच्छी तरह से पता होगा, ठीक है। ये आपको सोशल मीडिया पे देखते हैं या आप दोनों एक ही सिटी में रहते हो, थोड़ा सा डिफरेंस है आप दोनों में, बट ये डेफिनेटली ये पर्सन आपको वॉच जरूर करते हैं, ठीक है। या आपके वर्क प्लेस पे कहीं पे तो है जहां से ये आपको रोज देखते हैं। स्टॉकिंग एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। ये पर्सन अपनी लाइफ में कुछ भूल नहीं पा रहे, पता नहीं क्यों एकदम से ब्लू कलर मेरे आंखों के सामने आ रहा है, ठीक है। ब्लू कलर की एनर्जी आ रही है। सो हो सकता है कि ये पर्सन जो है अपनी लाइफ में थोड़े कंफ्यूजन में है, जिसकी वजह से ये सिलेक्ट नहीं कर पा रहे, ओके। बट ये पर्सन देखो आपको सिलेक्ट करना जरूर चाहते हैं, ओके। बट ये ना सोच नहीं पा रहे कि इनको क्या करना चाहिए। हालांकि इनको पता है कि सक्सेस कहाँ है, रिलेशनशिप कहाँ है, शांति कहाँ मिलेगी, इनको ये चीज पता है। इतने बच्चे नहीं है आपके पार्टनर, ऐसा मत सोचो कि इनको किसी चीज का ज्ञान नहीं है। इनको पता है कि हैप्पीनेस कहाँ है, खुशियां कहाँ है, किसके साथ मेरी विश पूरी होनी है, ठीक है। कौन मेरा फैमिली बनने के लायक है, कौन मेरा साथी बनने के लायक है, या कौन मुझे प्यार दे सकता है, नहीं दे सकता, ये अच्छे से पता है आपके पार्टनर को। फिर भी इस रिलेशनशिप में ऐसा लग रहा है कि काफी लंबे टाइम से ये पर्सन सफर कर रहे हैं, ठीक है। इनके विश बन चुके हो आप। ये ना आपको लिटरली आप बिलीव नहीं करोगे, ये आपके लिए प्रेयर भी करते हैं, ठीक है। बिकॉज कुछ तो ऐसी चीजें हैं जिसके वजह से आपके पार्टनर और आप अलग हुए हो, ठीक है। हो सकता है समटाइम्स ये अपना फोन ऑफ रखते हैं, कभी कभार अचानक से इनका फोन आपको ऑफ मिलता होगा। सो इनका मूड काफी ज्यादा डाउन रहता है, ठीक है। इस टाइम पे तो काफी ज्यादा डाउन दिख रहा है, ऐसा लग रहा है। इनका मूड जो है काफी ज्यादा मूड स्विंग से ये डील करते हैं, ठीक है। मूड बहुत जल्दी इनका मूड स्विंग्स बहुत ज्यादा होता है इनका। कभी एकदम अचानक से इतने खुश हो जाएंगे भाई, इतने खुश हो जाएंगे कि लाइक आपको बिलीव ही नहीं होगा कि ये मेरा पर्सन है, इतने ज्यादा खिलखिला के हंसते हैं, ठीक है। और एक टाइम बाद इनके मन में ऐसी, इनको ऐसा एहसास आता है कि सब कुछ खत्म होने वाला है, ठीक है, सब कुछ खत्म हो चुका है मेरे लाइफ में। ये पर्सन जब से आप इनके लाइफ से गए हो ना, आप इनका लक लेके चले गए हो। इनका ऐसा लग रहा है ना कोई विश पूरी हो रही है, ना जॉब करियर में सफलता मिल रही है इनको, ना कुछ हो रहा है, ना इनका जीवन का पहिया जो है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है, ठीक है। ये ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो ये कहीं ना कहीं आपको किसी भी तरीके से ना आप अपनी लाइफ में लेके आने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। इमोशंस बहुत ज्यादा है, देखो यहाँ पे एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, ये आपके पार्टनर के इमोशंस बहुत है आपके प्रति, बट इसको खुल के एक्सप्रेस ना करने की वजह से इनको स्ट्रेस हो रहा है, ठीक है। ये चाहते हैं आपके साथ इमोशंस को खुल के एक्सप्रेस करना, आपके साथ खुल से खुल के चीजों को शेयर करना, बट ये कर नहीं पाते, ठीक है। समटाइम्स ये बहुत डाउन फील करते हैं। आपके पार्टनर बहुत ज्यादा हो सकता है करियर में भी हो सकता है कि इनको सफलता नहीं मिल पा रही है, या बहुत सारी चीजों में ये डाउन इनका जा रहा है, ठीक है, चीजें अच्छी नहीं चल रही है, बट उसके बाद भी कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है होप लगाकर बैठे हुए एक क्रॉस रोड पे खड़े, यानी कि क्रॉस रोड की एनर्जी रिप्रेजेंट करती है कि इस पर्सन के पास कोई दो रास्ता है, ठीक है। उस दो रास्ते में से किसी एक रास्ता को इनको सिलेक्ट करना है, बट ये किसी एक को भी सिलेक्ट नहीं कर पा रहे। आपके पार्टनर के माइंड में कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है। ओके, नंबर फाइव ऑब्स्टिकल्स में आया है, सो डेफिनेटली देखो यहाँ पे ब्लैक मैजिक की एनर्जी है, ठीक है, कॉन्टेम्पलेशन है। ये पर्सन अपनी एनर्जी को ना एकाग्र करने की, अंदर से सोचने की कोशिश करते हैं कि क्या मुझसे कोई गलती हुई है, क्या मैंने जाने अनजाने में कोई गलती करी जिसकी वजह से ये हंसता खेलता रिश्ता टूट गया, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो फैमिली की एनर्जी आई थी, ठीक है। तो चांसेस है कि इनकी फैमिली आप दोनों के रिलेशनशिप में इन्वॉल्व है, या तो फिर ये फैमिली के तरफ थ्रू आपको मैनिपुलेटिव करने की कोशिश करते हैं, बहुत मैनिपुलेट करते हैं आपको, ठीक है। या ये ऐसा बताते हैं कि हमारे फैमिली में आ, मम्मी पापा नहीं मानेंगे, या फैमिली वालों ने मेरे लिए बहुत कुछ करा है, इनकी मदर ने, इनकी फादर ने बहुत सारे सेक्रीफाइसेस करे हैं, ठीक है, लॉट्स ऑफ चीजें इनके लिए इनकी मदर ने करी है या इनके फादर ने करी है, जिसके वजह से ये आपका हाथ नहीं थाम सकते। फैमिली को भी देखना होगा, ठीक है, जिसकी वजह से हो सकता है कि आपके मन में अलग गलत ख्याल आते हो, ठीक है, आप दोनों तरफा सोचने लगते हो कि क्या फैमिली मैनिपुलेटिव है, फैमिली ने कुछ करा है, या फैमिली की तरफ से कोई नेगेटिव ऊर्जा है, जिसके बारे में आप बहुत ओवर थिंकिंग में चले जाते हो, ठीक है। तो चांसेस हैं फैमिली किसी तरीके से इन्वॉल्व है आप दोनों के रिश्ते में, ओके। बट यहाँ पे थोड़ी बहुत नेगेटिविटी है आपके पार्टनर के अंदर, जिसके वजह से ये राइट डिसीजन नहीं ले पाते अपनी लाइफ में। बट ये जानते हैं, ठीक है, कि आपके साथ जो रिश्ता है ना वो काफी बच्चों वाला रिश्ता है इनका। ये आपके साथ हंस सकते हैं, आपके साथ रो सकते हैं, इवन आपके साथ, यस, ये कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा चाहते हैं, ठीक है। एक बच्चे की तरह सोचते हैं कि भाई मेरा जो Soulmate है, मेरा जो पार्टनर है, वो बहुत ही इनोसेंस बच्चे की तरह है, ठीक है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही क्यूट है। कहीं ना कहीं आपके बारे में बहुत सारी पॉजिटिव चीजें ये पर्सन सोचते हैं और इनको ऐसा भी लगता है कि इस प्यारे से बच्चे को मैंने बहुत हर्ट किया है, ठीक है। आपके पार्टनर के अंदर भी एक बचपना है जो वो समटाइम्स आपके साथ ही जी पाते हैं, ठीक है। इंसान चाहे कितना भी एज का क्यों ना हो जाए, यदि वो राइट पर्सन के पास है, यदि किसी राइट पर्सन के साथ है ना, सो डेफिनेटली उसका बचपना जो है वो बाहर आ जाता है, ठीक है। और ये पर्सन समटाइम्स इन्होंने फील करा है कि आप एक बच्चे की तरह इनको पैम्पर करते हो, ठीक है। Soulmate की एनर्जी है, सो चांसेस है ये आपके पास्ट लाइफ पर्सन हो सकते हैं, यानी कि इस जीवन में आप दोनों मिलके एक दूसरे को कंप्लीट किए हो, ठीक है। और आपको ऐसा लगता है कि ये मेरा पार्टनर है, मेरा Soulmate है, सो एक अलग से आप लोगों को डिवाइन कनेक्शन फील होता है, ओके। आप इनको भूल नहीं पाते। आपके लाइफ में भी हो सकता है कि चॉइस बहुत ज्यादा है, या आपके लाइफ में भी करियर अपॉर्चुनिटी बहुत है, ऑप्शंस बहुत है, ठीक है। हो सकता है कि आपको बहुत लोग चाहते हो, बहुत लोग, बट आप एक लॉयल और बहुत ही अच्छा रिश्ता ढूंढ रहे हो, ठीक है, जिसकी वजह से आप चाहते हो कि हमारा जो रिश्ता है वो बहुत ब्यूटीफुल हो, लॉयल्टी हो, ठीक है। ये रिश्ता आपके पार्टनर को चाहिए, ठीक है, जिसकी वजह से वो गिल्ट फील कर रहे हैं। आपके पार्टनर आपके बिना रह नहीं सकते। चांसेस है कि आप दोनों के बीच में किड्स हैं, या फिर आप दोनों मैरिड हो, ठीक है, या यानी कि जिस पर्सन से आप डील कर रहे हो, हो सकता है उनके किड्स हो, आप किसी मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो। सो ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं उस चीज को ही ऑब्स्टिकल्स मान रहे हैं। यदि ऑलरेडी मैरिड है तो इनका जो हस्बैंड वाइफ है उनको ही ऑब्स्टिकल्स मान रहे हैं कि उनके वजह से हमारा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। यदि हस्बैंड वाइफ का ऐसा कोई रिश्ता नहीं है, ठीक है, यदि ये मैरिड नहीं है, सो डेफिनेटली आप दोनों के बीच में इनकी मदर का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा है, ठीक है। मदर है या तो कोई ना कोई स्त्री जरूर इन्वॉल्व है आप दोनों के बीच में, या इनकी कोई फ्रेंड हो सकती है, ठीक है, कोई फ्रेंड या फिर रिलेटिव में कोई हो सकता है, बट डेफिनेटली कोई स्त्री जरूर है जो आपके पार्टनर को पढ़ाती लिखाती है, ठीक है, अच्छे से समझाती है कि ये सही है वो गलत है। हालांकि ये बच्चे नहीं है आपके पार्टनर, बट वो उनकी बातें क्यों सुनते हैं, ठीक है, बट यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये ये स्त्री जो है काफी मैनिपुलेटिव है, ये अच्छा नहीं सोचती आपके बारे में, ठीक है। चांसेस हैं कि आप किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में फंस चुके हो ऑलरेडी, हो सकता है आपको नहीं पता, या फिर इनके फैमिली वाले ही काफी मैनिपुलेटिव है। ओके, सो ये सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। यदि इस एनर्जी को क्लेम करना चाहते हो आप, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे ब्लैक मैजिक की एनर्जी आई है, सो मुझे नहीं पता कि ये किसके लिए आई हुई है, ठीक है, ये एनर्जी, बट यस यदि आपको लगता है कि कुछ ऐसा है आपके पार्टनर के साथ, ठीक है, जबरदस्ती रेजोनेट करने की कोशिश ना करें। यदि आपको लग रहा है तो आप ट्रिपल थ्री लिख करके रिमूव नेगेटिव एनर्जी ऐसा लिख सकते हो, ठीक है, जिससे कि डिवाइन आपकी प्रेयर को सुन सके, बिकॉज आप जब क्लेम करते हो, लिखते हो, तो उसका इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। सो, इस तरीके से आप क्लेम कर सकते हो, अदरवाइज आप थैंक यू यूनिवर्स भी लिख सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ढेर सारा प्यार दे Divine tarot को। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Bye guys.